इस वीडियो में हम बात करेंगे गूगल और बिंक सर्च इंजन्स की उनकी हिस्ट्री की वैसे तो इनकी हिस्ट्री बहुत लंबी है ये कुछ दो दहाईयों से गूगल एक्जिस्स करता है लेकिन वह थोड़ी सी मुखत सी हिस्ट्री कुछ में पॉइंट्स में आपको बताना चाहूंगा ताके आप लोगों को आईडिया हो कि कैसे ये कंपनी स्टार्ट हुई और कहां सक ये कहां कहां लिंक जाते हैं ये तो हमें पता चल जाता है लेकिन सैंटफोर्ड वेबसेट को कितनी वेबसेटें लिंक कर रही हैं ये हमें पता नहीं चलता तो कोई ऐसा सर्च एंजिन होना चाहिए कि वो ये बता सके कि इस वेबसेट को कितनी वेबसेटें लिंक कर रही हैं ताकि हम उसको धूंड सकें उसको देख सकें इस बन्यादी आइडिया से ये बात स्टार्ट हुई और उन्होंने ने मिलकर एक सर्च एंजन लाँच किया जो के 1996 में बैकरप के नाम से लाँच हुआ और बाद में इन्होंने इसका नाम बैकरप से गूगल रख दिया गूगल बेसिकलि ये एक मैथमेटिक में एक वर्ड है गूगल के नाम से जिसका मतलब यह है ये एक नंबर को रिप्रिजेंट करता है और 1997 में इसकी गूगल डाट कॉम डूमें फर्स टेम रिजिस्टर हुई लेकिन एक साल बाद इन्होंने ऐस अ कमपनी रिजिस्टर करवाया खुद को और तकरीबान 1998 में ही सब्टेंबर में इन्होंने गूगल ऐस अ सर्च इंजन लाँच कर दिया जब वेबसेट लाँच हुई गूगल के लेरी जो फांडर्स अन लेरी पेज और सर्च इबरेन ने इसको बेचने की कोशिश की वो ना सिर्फ याहू के पास गए बर कि वो अल्टा विस्टा और जो कि उसक एक अच्छा सा चिंजन था और एक साइट के पास भी गए यहां तक कि वो 750,000 डालर पे बिकने के लिए रेडी थे लेकिन किसी ना किसी तरह से एकसाइट के CEO ने आके डील कैंसल कर दी जब उनको कुछ भी ना बना तो उन्होंने एक छोटे से आफिस से स्टार्ट किया किस तरह उन्होंने कहा कि जब चूँके बिक नहीं रही तो उन्होंने इसको as a company launch किया और उस पे काम शुरू किया यह वो एक फोटो है जो पिछले जो इनकी अरली टीम जो कि Google की बन्यादी शुरू में जो मेंबर्स थे यह उस टीम का एक हिस्सा है जो कि आज इस दुनिया के एक तरह से सबसे बड़ी company के बीच में हैं या कोई लोग छोड़ गए है अच्छा 2005 में जैसे हमने पहले discuss किया गूगल ने वक्तन फ़कतन मुख्ली प्राइट्स लाँच की हैं इसी तरह से 2005 में गूगल ने Android लाँच किया, Google Maps लाँच किया, Google Analytics लाँच किया और आज यानि के लास्ट येर 2017 में गूगल का जो टोटल रेविन्यू था वो एक सो नो बिलियन डॉलर का था और अब तक यह सबसे बड़ी internet company बन चुकी है जो कि सिरफ internet नहीं बलके different product different domains में भी अब penetrate कर रही है जो दूसरा बड़ा search engine है वो बिंग है जो Microsoft की product है जैसे हमने बात की कि search engine almost सब एक ही pattern पे vectors को rank करते हैं और उसके बाद उसको index करते हैं लेकिन हम चुके Google को ज़्यादा focus करते हैं उसकी वज़ाज यह है कि Google ज़्यादा माना जाता है और clients भी जब हमें पैसे देते हैं या हम आप से request करते हैं तो वो Google के ओपर results expect करते हैं वो अगर आप उनको बिंग पे दिखा भी दें तो वो शायद accept ना करें तो बिंग लेकिन फिर भी market share रखता है बिंग की एक importance है तो बिंग search engine जब launch हुआ इससे पहले MSN search engine MSN के नाम से search engine exist करता था जो बाद में live Windows live के नाम से लेकिन उन्हें बाद में June 2006 में June 2009 में उन्हें इसका नाम बिंग रख दिया और बिंग को एक नई product store पर उन्हें launch हिया 2012 में उन्हें याहू की साथ merger करके याहू की search on कर ली याहू search engine अब as a search engine primarily नहीं exist करता बिंग जदातर याहू की search power करता है और इस वक्त बिंग का जो है share market में तक्रीबन 20.9% calculate किया जाता है जो कि USA में figures हैं बाकी जोग अब इसकी figures नहीं हैं लेकिन फिर भी बिंग एक दूस बड़ा search engine माना जाता है अगर आप search engine optimization के perspective से देखें तो Google नमबर वन पे है और Bing नमबर टू पे है और दोनों ही almost बहतर है क्योंकि ultimately हमें traffic चाहिए हम जब search engine optimization की बात करेंगे इस course में हम almost focus हमारे ज़्यादा Google के ओपर होगा लेकिन हम कोशिश करेंगे जहां पर ज़रूत प झाहिए